नमस्कार, Kahani Sangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली शिव पुराण की 10 बातें। ये बातें हमारे जीवन में औषधि का कार्य करेंगी। इससे पहले अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दर्शकों, पहली जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं वो हमारे जीवन में संजीवनी का कार्य करेगी। हम जो भी धन कमाते हैं दोस्तों, कुछ भी व्यापार, नौकरी या कोई बिजनेस है, उसे उसमें भी जो भी धन आता है उसके हमें 3 भाग कर लेने चाहिए। पहला भाग हम धन वृद्धि के लिए खर्च करना चाहिए, जिससे हम जो भी व्यापार, खेती, जो भी बिजनेस कर रहे हैं उसका विस्तार हो। यदि विस्तार होगा तो हमारी उन्नति होगी और उन्नति होगी तो हम खुश रहेंगे। दूसरा भाग हम अपनी आवश्यक आवश्यकताओं पर खर्च करें, जिससे हमारा परिवार सुख से रहे। घर परिवार में कोई भी परेशानी कभी भी किसी भी समय आ सकती है। यदि हमारे पास धन होगा तो हम किसी भी परेशानी का सामना आसानी से कर लेंगे और समस्या का समाधान हो जाएगा, उस पर विजय प्राप्त कर सकें। दर्शकों, जो धन का तीसरा भाग है वो हमें दान कर देना चाहिए, जैसे भूखे को भोजन, वस्त्रहीन को वस्त्र, बीमार को औषधि, जिससे हमें संतुष्टि की प्राप्ति होगी, साथ ही हमारा परलोक भी सुधर जाएगा। दर्शकों, जो दूसरी बात शिव पुराण की है वह है क्रोध। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये क्रोध। हमें क्रोध नहीं करना चाहिए, हमेशा हमें क्रोध से बचना चाहिए। क्रोध हमारे विवेक को हर लेता है और हमसे अनजाने में ऐसे कार्य हो जाते हैं जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। इससे हमारा तो अहित होता ही है, साथ ही हम दूसरे का भी अहित कर देते हैं। तीसरी बात जो शिव पुराण की है वह है भोजन। भोजन हम कैसा करते हैं ये जानते हैं। हम जैसा भोजन करते हैं वह सात्विक है तो हमारे मन और बुद्धि दोनों पर सकारात्मक असर करता है। ज़्यादा तीखा, मसालेदार, तेल युक्त भोजन हमारे जीवन में अनेक प्रकार उत्पन्न करता है। पुराण की ये बातें हैं, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। अब शिव पुराण की हम आपको चौथी बात है संध्या काल। संध्या काल वह समय है जिसमें दिन का समापन होता है और रात्रि का प्रारंभ होता है। शाम के समय हमें संध्या बाती जरूर करनी चाहिए। शाम को झूठ कभी न बोलें, लड़ाई झगड़े से हमेशा दूर रहें, सिर्फ भगवान का नाम लें। शिव पुराण में सायकाल का बड़ा ही महत्व है।
दर्शकों, जो हम आपको पांचवी बात बता रहे हैं, वह है सत्य। सत्य का हमारे जीवन में बड़ा ही महत्व है। सत्य बोलना कठिन है, लेकिन यह हमें अच्छा फल देता है। असत्य हमें हमेशा अंधकार की ओर ले जाता है, लालच पैदा करता है और हमें नरक में ढकेल देता है। छठवीं बात है शिव पुराण की, वह है जो भी हम कार्य करें वह निष्काम भाव से करें। जैसे हम कोई व्यापार कर रहे हैं या किसी की सहायता कर रहे हैं, व्यापार में हमें यह समझना चाहिए कि हमारा मालिक तो परमात्मा है, हम उसके सेवक हैं। यदि नुकसान होगा तो उसका होगा, हमें तो अपना कर्म करना है। यदि हम ऐसा सोचेंगे तो हम सुखी रहेंगे। अगर हम नकारात्मक सोचेंगे, व्यापार शुरू होने से पहले ही हमने ये सोच लिया कि घाटा हो गया तो क्या होगा, ऐसे में हम न तो व्यापार अच्छी प्रकार से कर पाएंगे और न ही हमें कोई फायदा होगा। शिव पुराण की सातवीं बात है, वह है इच्छाएं। हमारी इच्छाएं असीमित होती हैं, जो हमारे दुख का सबसे बड़ा कारण होती हैं। इच्छाएं ज़्यादा लेके हम कभी भी सुखी नहीं रह सकते। इच्छाएं हमें कभी भी चैन से बैठने नहीं देंगी। असीमित इच्छाएं हमारे पतन का कारण होती हैं। शिव पुराण की आठवीं बात है मोह। यदि हमें किसी के प्रति मोह हो जाता है, जैसे हमारी बहू, बेटा, नाती, पोता, किसी से भी हमें मोह हो सकता है, तो हम उसी के विषय में सोचते हैं। हमें मोह से हमेशा बचना चाहिए। आज उसके पास ये नहीं है, कल उसके पास ये नहीं है, कल वहाँ हमें जाना है तो हमारा नाती, पोता, बेटा क्या कहेगा। ऐसी बातें हमें कभी भी नहीं सोचनी चाहिए। मोह हमें इस लोक और परलोक दोनों में कष्ट देता है। नौवीं बात है, वह है दर्शकों कल्पना। दर्शकों, हम जैसा सोचते हैं वैसी ही तस्वीर हमारे अंतर्मन पर अंकित हो जाती है। जितने भी आविष्कार या प्रयोग हैं हमारे अंतर्मन की तस्वीर है। जैसे हमें गर्मी लगती है तो हमने पंखे का आविष्कार किया, कूलर का आविष्कार किया और एसी का आविष्कार किया। अगर हम चोरी की कल्पना सोचेंगे तो हम चोर हो सकते हैं, इसलिए हमें कल्पना का हमारे जीवन में अत्यधिक महत्व है। सबसे अंतिम बात है मन। दोस्तों, ये मन बड़ा चंचल है, कैसे तेरा भजन करूं, जितना इसे समझाऊं उतना ही मचल जाए। जी हाँ दोस्तों, जिससे मन पर काबू कर लिया उसने भगवान को पा लिया। अगर हमारे मन पर हमारा काबू है तो भगवान को प्राप्त होने में कोई नहीं रोक सकता। ये थी शिव पुराण की दस बातें। दोस्तों, अगर हम अपनी जीवन में अपनाएंगे तो हमारा कल्याण हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।